AYURVEDA के व्यक्तियों को भी AYURVEDA का सेवन करना चाहिए। आप यदि वैद्य हैं तो आपको पांच सात चीजों का रोज सेवन करना चाहिए। एक आम आदमी के लिए मैं बता रहा हूं। अब एलोपैथी की दवाई तो कोई रोज नहीं खा सकता, कोई ऐसी चीज नहीं एलोपैथी की जिसका आप रोज सेवन कर सकें। AYURVEDA की मैं दस चीजें बताता हूं जिसका रोज सेवन कर सकते हैं। सुबह उठते ही लहसुन का सेवन सभी कर सकते हैं। अब मैं ऐसी कुछ ये ऐसी बातें हैं ये कि मैं दस औषधियां आज बता रहा हूं, दस जड़ी बूटियां जिसका अब लहसुन का हर व्यक्ति सुबह उठते ही सेवन कर सकता है। दो तीन कली ले लो और उसको जो है लिया और पानी से निकल गए, चबाने की आवश्यकता नहीं है। छोटे छोटे टुकड़े कर लो उसके चाकू से और निकल जाओ। चबाने से जो उसका जो तेल होता है ना, वो दांतों को थोड़ा नुकसान करता है, तो और दुर्गंध भी ज्यादा आती है, तो चबाने की आवश्यकता ही नहीं, ऐसे निकल जाओ। तो लहसुन का जो है, आगे तो हम सोच रहे हैं कि आपको लहसुन का ऑयल भी उपलब्ध करवाएंगे, चिकित्सा में सहयोगी होगा। जो है लहसुन के कैप्सूल भी बहुत आ गए आजकल तो, और लहसुन ऐसे ही सबसे अच्छा है ना। अब लोग क्या है, वो कंफर्ट के चक्कर में ये सब चल रहा है। मतलब मूलतः AYURVEda में एक्टिव कंपोनेंट्स के बजाय हम पूरे द्रव्य का उपयोग करते हैं, उसके ज्यादा लाभ होते हैं, उसके और जो है साइड बेनिफिट्स होते हैं। साइड इफेक्ट्स का तो प्रश्न ही नहीं रहता, साइड बेनिफिट्स होते हैं। लहसुन का सभी सेवन कर सकते हैं। सुबह सुबह आंवला, एलोवेरा और गिलोय, इनका तीनों का तो सेवन सबको करना चाहिए। इससे तीन काम होंगे। एक तो इम्यूनिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। दूसरा, इससे आपका दीर्घ जीवन होगा। और तीसरा, इससे स्वस्थ जीवन होगा। स्वस्थ जीवन, दीर्घ जीवन और शक्तिशाली जीवन, ऐसा ही तो जीवन जीना चाहते हैं। अब आंवला, एलोवेरा और गिलोय का आपने सेवन कर लिया तो कभी आपको सर्दी, जुकाम, बुखार भी नहीं होगा। बाकी बड़ी बीमारियों की तो बात छोड़ो, बीपी, शुगर, हार्ट की प्रॉब्लम, ये सब इनसे बचाए। क्योंकि गिलोय जो है ये हमें मोटापे से बचाती है। गिलोय जो है ये हमें किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया और वायरल इन्फेक्शन से बचाती है। जो गिलोय है ये शुगर से बचाती है, ये हार्ट की प्रॉब्लम से बचाती है। गिलोय ये हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म को अच्छा रखती है। गिलोय ये अमृता इसका नाम है, हमें मरने नहीं देती, ये दीर्घ जीवन देती है। जो हमारे शरीर में क्षय होता है, डीजनरेशन, ये डीजनरेशन को स्टॉप करती है। डीजनरेशन को स्टॉप करने का सबसे बड़ा काम गिलोय का है और उसमें आंवला और एलोवेरा की भी भूमिका है। चरक संहिता में सबसे पहले रसायन किसको बताया गया? आंवला को। और आंवले के रसायन की अलग अलग प्रक्रियाएं बताई गई हैं उसकी, कि जो है इतने दिन तक ऐसे ऐसे उपवास आदि करके, व्रत आदि करके, और फिर आंवले के बोले पेड़ पर जा करके और आंवला खाए, और जितना आंवला खा लेगा, यदि सौ आंवले खा लिए तो सौ साल तक जवान रहेगा और स्वस्थ रह करके जिएगा। खैर इतने आंवले खा नहीं सकता एक बार में आदमी, बड़ा मुश्किल है। अब कोई हिम्मत करके खा जाए तो कहा नहीं जा सकता, ये प्रयोग हमने किया नहीं है सौ आंवले खाने का। लेकिन आंवले का किसी भी रूप में प्रयोग, अब आंवले के की चटनी बना करके खा सकते हैं, आंवले का मुरब्बा बना करके खा सकते हैं, आंवले का रस पी सकते हैं, आंवले का अचार बना सकते हैं, सर्दियों में आंवले का च्यवनप्राश बना सकते हैं, गर्मी में आंवले का अमृत रसायन बना सकते हैं, और आंवले का आंवले की रसायन, आंवले के रस में, आंवले की चूर्ण में आंवले का रस डाला, फिर घोट दिया, फिर रस डाला, फिर घोट दिया, आंवले की रसायन जो अपन देते हैं, आंवले के रसायन सप्तामृत लो मुक्ता शक्ति आंखों के लिए अपन देते हैं। माने आंवले का प्रयोग किसी भी रूप में, और ये सभी रूपों में हमने उपलब्ध करा दिया सबको। आंवले का अचार भी हम देते हैं, आंवले का मुरब्बा भी देते हैं, आंवले की कैंडी भी देते हैं, आंवले का चूर्ण भी देते हैं, आंवले का रस भी देते हैं, आंवले के रसायन भी देते हैं, च्यवनप्राश भी देते हैं, अमृत रसायन भी देते हैं, और ये आप भी खा लेना। ये रोगियों के लिए नहीं, ये सबके लिए, किसी न किसी रूप में सब प्रयोग करो, बहुत अच्छा है, मैं रोज प्रयोग करता हूं। अब तुलसी पत्र, ऐसा नियम बना ले, तुलसी पत्र से वो उठ करके खा ले, तीन से सात पत्ते तुलसी के जो है ऐसे ही लिए और उनको मसल करके या हल्का सा चबा करके खा गए, अच्छा है। रोज तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं। रोज थोड़ा सा हल्दी, थोड़ी मेथी, इसका प्रयोग कर सकते हैं। हल्दी सुबह दो ग्राम जो रोज हल्दी खा लेते हैं उनको कभी भी अर्थराइटिस, शरीर में गांठें, गांठों के लिए हल्दी बहुत अच्छी होती है। शरीर में चाहे वो पॉलीसिस्टिक ओवरीज हैं, चाहे बिनाइन ट्यूमर है, चाहे मैलिग्नेंट ट्यूमर है, या टीबी की गांठ है, या ऐसी लाइपोमा है, किसी भी प्रकार की शरीर में गांठें हैं तो गांठों के लिए हल्दी से बेहतर कुछ भी नहीं है।
इसलिए हमारे यहाँ हल्दी का प्रयोग बहुत ज्यादा किया जाता है। हल्दी का प्रयोग कोई कैसे भी नहीं करेगा तो दाल सब्जी तो खाएगा, हमारे यहाँ उसमें भी डाला जाता है। विदेशी लोगों के यहाँ पहले तो उनको सब्जियां ही नहीं पकाने आती थी, अब थोड़ा सब्जी बनाने सीख गए, लेकिन हल्दी नहीं डालते। अब हल्दी डालना शुरू किया थोड़ा तो उनको, अरे इसमें तो टेस्ट भी है और इसमें तो ये तो हेल्दी भी है, हल्दी इज वेरी हेल्दी। <laughs> तो अब वो लोग भी हल्दी खाने लग गए। फिर उनको मसालों का नहीं पता था। ये जो हम मसाले खाते हैं, ये मसाले भी तो हमारे आयुर्वेदी तो है। धनिया, हल्दी, जीरा। जीरा क्या है? औषधि है। हल्दी क्या है? औषधि है। धनिया क्या है? औषधि है। फिर गरम मसालों में आजकल तो लोग कबाड़ा डालने लग गए, जो कबाड़ा है उसको छोड़ दीजिए, बाकी जो है गरम मसाले में क्या डालते हैं? दालचीनी, जावित्री, जायफल, लौंग, तेजपत्ता, काली मिर्च, इलायची और दालचीनी। ये तो औषधि है, सब औषधि है तो, लेकिन ज्यादा नहीं खाना चाहिए, थोड़ी मात्रा में खाना चाहिए और पतंजलि का खाना चाहिए। पतंजलि का क्यों खाना चाहिए? क्योंकि पतंजलि का मसाला शुद्ध है। हमने स्लोगन दिया, मिलावट से दूर, स्वाद और सेहत से भरपूर। है? क्यों? क्योंकि हमारा मकसद किसी को गलत पदार्थ उपलब्ध कराना नहीं। हम कोई मसालों के अंदर किसी भी प्रकार के मिलावट नहीं करते हैं। और जो है शुद्धता, सेहत, ये मैं कह रहा था रोज तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं, हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं, जिनको गैस्ट्रिक आदि हो मेथी का प्रयोग कर सकते हैं। मेथी थोड़ा सा रोज खा सकते हैं, दो एक ग्राम। जिनको मेथी खाने से गर्मी होती है वो मेथी का पानी पी सकते हैं, अंकुरित करके खा सकते हैं। अंकुरित करके खा रहे हैं तो औषधि है तो। और प्याज, प्याज भी औषधि है। लहसुन, जैसे प्याज का रस पिलाते हैं, जिनका ब्लड, ब्लड थोड़ा गाढ़ा होता है ना, उसको थिन करने के लिए जितने भी एलोपैथी में थिनर्स, ब्लड थिनर्स, ये जो है ये बड़े डेंजर होते हैं एलोपैथी के। हमारा सबसे बढ़िया ब्लड थिनर क्या है? हमारा सबसे बढ़िया ब्लड थिनर है लहसुन और प्याज। प्याज का रस पी लो, अब लू लग रही है कितनी भयंकर, तो भी इसको पी लो। एक प्याज सुबह खा करके चले जाते हैं हमारे राजस्थान के भाई, और 50 डिग्री टेम्परेचर पर घूमते हैं, कभी भी ना उनको हैजा होता है ना गर्मी लगती है।
अब पुरानी चीजों को छोड़ दिया तो लोग राजस्थान में तो कभी मरते नहीं। आपने कभी सुना कि जैसलमेर में लू लगने से इतने आदमी मर गए? ये यूपी वाले मरते हैं गर्मी में, आंध्र प्रदेश में गर्मी से मर जाते हैं लोग, हरियाणा में मर जाते हैं, राजस्थान में क्यों नहीं मरते? <laughs> राजस्थान में सुबह सुबह उठते ही प्याज खा लेते हैं, <laughs> फिर अपने दिन भर घूमते रहो। शरीर में असर होता है इन चीजों का, ऐसा नहीं है ये बांस तो आती है इनके अंदर, लेकिन औषधि तो है। तो आप लहसुन प्याज खाते हैं, ये औषधि है। आप हल्दी का प्रयोग करते हैं, ये औषधि है। आप नीम का प्रयोग करते हैं, ये औषधि है। आप रोज प्रयोग कर सकते हैं, रोज नीम के पांच सात पत्ते खाते हैं, खा सकते हैं। आप कोई ना कोई रस, जैसे कोलाइटिस की प्रॉब्लम है, सुबह सुबह अनार खा लें, जिनको कोलेस्ट्रॉल आदि है, तो ये, ये सब क्या है? ये रसौषधि है। ये, ये जो आपने, जैसे किसी को कोलाइटिस है उसने अनार का जूस पिया, किसी को कोलेस्ट्रॉल है उसने लौकी का जूस पिया, किसी को शुगर है उसने खीरा करेला टमाटर आदि का जूस पिया, ये क्या है? ये आयुर्वेदी तो है। तो मैं कह रहा हूं दसियों चीजें हैं ऐसी जिनका प्रयोग कर सकते हैं, नित्य प्रयोग कर सकते हैं। अब जैसे आंखों में दृष्टि आई ड्रॉप है, ये रोज डाल सकते हैं। ऐसे ही च्यवनप्राश, इसका रोज सेवन कर सकते हैं। च्यवनप्राश, कैंडी, ये आ, किसी ना किसी रूप में आंवले का चूर्ण, आंवले का रस, मैंने बोला ना आंवला एलोवेरा, किसी आंवले का चूर्ण से लेके चटनी से लेकर के सब चीजें किसी न किसी रूप में इन चीजों का प्रयोग किया करो। शतावर का प्रयोग, शतावर वैसे सभी प्रयोग कर सकते हैं। माताएं बहनें रोज शतावर का प्रयोग करें, जैसे मैं बोल रहा था ना आठ दस चीजें ऐसी हैं, रोज दो ग्राम खा लो, दो ग्राम शतावर खा लो, आपका शरीर बहुत अच्छा रहेगा, ताज जिंदगी अच्छे रहेंगे आप, शरीर ढीला ढाला नहीं रहेगा। पूरा शरीर ऐसे ढीला ढाला कमजोर सा रहे तो किसी को अच्छा रहता, हमेशा एनर्जेटिक रहे आप। शतावर पुरुषों में अश्वगंधा, शतावर, सफेद मूसली जो अविवाहित है उनके लिए, और जो विवाहित है वो शत, खोच के बीज भी साथ में प्रयोग कर सकते हैं। ये एक सामान्य बात मैंने बताई। जैसे जिनके शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी रहती है वो शिलाजीत का रोज प्रयोग कर सकते हैं। हमने शिलाजीत और अश्वशिला ये कैप्सूल भी बनाए कंफर्ट के लिए, तो कोई भी प्रयोग कर सकता है। प्राचीन काल में ऐसे घरों में ये सामान्य चीजों का पता सभी को होता था, इसलिए उनका प्रयोग किया करते थे। तो आज मैं आपको AYURVEDA के मूलभूत सिद्धांतों की और उसके साथ-साथ AYURVEDA का प्रयोग क्यों करना, उसकी चर्चा करते हुए ये कुछ बातें बता रहा था कि एलोपैथी जो है वो हमारी जीवन पद्धति नहीं हो सकती। क्या नहीं हो सकती? जीवन पद्धति। AYURVEDA हमारी जीवन पद्धति भी है और चिकित्सा पद्धति भी है। चिकित्सा पद्धति ये एक पक्ष है AYURVEDA का, और जीवन पद्धति उसका ये बड़ा पक्ष है। AYURVEDA पहले जीवन पद्धति है, बाद में चिकित्सा पद्धति है। मैं लाभ की बात कर रहा था, तो AYURVEDA क्योंकि हमारे लिए पूर्ण लाभप्रद है, सर्वाधिक लाभप्रद है। बेनिफिट की बात की जाए तो सबसे ज्यादा बेनिफिट्स सारी पैथियों की तुलना की जाए तो उसमें AYURVEDA में है। इसमें जो बेनिफिट्स हैं वो हार्मलेस, हानि रहित लाभ है, और ये तात्कालिक लाभ भी है और दीर्घकालिक लाभ भी है, और ये चिकित्सा पद्धति भी है, ये जीवन पद्धति भी है। तो हमें लोगों के सामने एकदम ओपन रखना चाहिए कि देखो आपके सामने, आप पहली बात तो आप बीमारी ना हो, इसके लिए AYURVEDA को अपनाओ, और बीमार हो गए तो आपके सामने पूरी दुनिया में करीब 70-80 प्रकार की, और ये जो छोटी मोटी सब जोड़ दिया तो 100 से ज्यादा प्रकार की चिकित्सा पद्धतियां प्रचलित है, और उसमें योग, AYURVEDA ये तो पूरक हैं एक दूसरे के। तो ये योग, AYURVEDA, प्राकृतिक चिकित्सा, आहार चिकित्सा, एक प्राकृतिक जीवन पद्धति, संतुलित जीवन पद्धति, वैज्ञानिक जीवन पद्धति है ये हमारा AYURVEDA. AYURVEDA में ही योग समाहित है, AYURVEDA में ही पंचकर्म, षटकर्म और प्राकृतिक चिकित्सा ये सब समाहित है, ये अलग नहीं है। कुछ लोग जो कम जानते हैं चीजों को, कम समझते हैं, वो गलतफहमियां और ज्यादा पैदा करते हैं। इसलिए मैं कई बार कहता हूं, टुकड़ों टुकड़ों में किसी सत्य को समझा नहीं जा सकता। अब कोई कहे कि नाखून ही मैं हूं, अंगुलियां ही मैं हूं, हाथ ही मैं हूं, पैर ही मैं हूं, लीवर किडनी ही मैं हूं, हार्ट ही मैं हूं, दिमाग ही मैं हूं, नहीं, समग्रता के साथ मैं हूं, जिसमें शरीर है, जिसमें इंद्रियां हैं, जिसमें मन है, जिसमें आत्मा है, और उस आत्मा में भी परमात्मा का ज्ञान, परमात्मा का प्रकाश, प्रेरणा, परमात्मा की शक्ति है। ये मैं हूं। तो ये सही सोच है। तो हमारी सोच में क्या होनी चाहिए? समग्रता। हमारी चिकित्सा में क्या होनी चाहिए? समग्रता। हमारे जीवन में क्या होनी चाहिए? समग्रता। हमारी वाणी, व्यवहार, आचरण, स्वभाव, हमारे पुरुषार्थ में क्या होनी चाहिए? समग्रता। तो ये भी एक सिद्धांत है समग्रता का।
ये बहुत बड़ा सिद्धांत है, हर क्षेत्र में समग्रता, समग्रता। तो चिकित्सा में समग्रता क्यों नहीं? जब डेवलपमेंट में बात की जाती तो बोले जाते हैं इंक्लूसिव। इंक्लूसिव का मतलब ये समग्र, समग्र, सस्टेनेबल, स्थायी। जब इंक्लूसिव एंड सस्टेनेबल ग्रोथ की बात की जा रही है, प्रॉस्पेरिटी की बात की जा रही है, डेवलपमेंट की बात की जा रही है, तो इंक्लूसिव एंड सस्टेनेबल चिकित्सा क्यों नहीं होनी चाहिए? ये है हमारा AYURVEDA. अब इसमें आप लोगों को जो है ये औषध दर्शन पुस्तक दी जा रही है सबको। ये विश्व रिकॉर्ड बनाया इस पुस्तक ने, एक करोड़ से ज्यादा संख्या में, और वो भी लगभग दस पंद्रह साल के कालखंड में छपने वाली दुनिया की ये सबसे बड़ी पुस्तक है। इसमें एक एक जो प्रयोग है, चाहे वो घरेलू उपाय हैं, चाहे वो चिकित्सा की दृष्टि से, जैसे सबसे पहले इसमें अब ये जो नया संस्करण है इसका, इसमें वो श्वास की चिकित्सा लिखी। अब श्वास की चिकित्सा के लिए इसमें तो लिखा हुआ है, लेकिन इसमें श्वासारी मुलैठी क्वाथ, सबको जरूरी नहीं है कि जिसको भी श्वास हो सबको श्वासारी और मुलैठी लिखें। श्वासारी लिख दो, किसी को मुलैठी से काम चल जाएगा। हो सकता है किसी को श्वासारी और मुलैठी की जरूरत ना हो, किसी को पंचकोल की जरूरत हो। यदि उसको श्वास के साथ साथ में पाचन तंत्र भी उसका गड़बड़ है, पंचकोल पीने से भूख बहुत लगती है। दीपन पाचन के लिए भी पंचकर्म कराते हैं तो क्या देते हैं? पंचकोल देते हैं। हम पढ़ा करते थे गुरुकुल में, तो एक बार इतना दूध हो गया कि हर एक ब्रह्मचारी के हिस्से में दो दो किलो आने लग गया, और दूध भेजते नहीं थे हम। तो ब्रह्मचारियों ने रोटी बंद कर दी, तो किसी को दूध हजम हो रहा दूध पी रहा, किसी को दही हजम हो रहा तो दही। हम भी एक एक दो दो किलो दही पी जाते थे, एक एक किलो दूध पी जाते थे, दो दो किलो दूध। तो दो किलो दूध पीने का तरीका क्या होता था भाई, एक किलो तक तो अपने आप पी लेते थे, और दो किलो पीना हो तो, तो एक चम्मच पंचकोल का काढ़ा बनाया और पंचकोल का काढ़ा पी करके फिर दो किलो दूध पी जाओ, कुछ नहीं होता था। इसका मतलब ये प्रयोग आपको नहीं करना है अभी, तो तुरंत नहीं करना है। लेकिन जिनको दूध हजम नहीं होता, कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, बोले दूध डाइजेस्ट ही नहीं होता, तो उनको बोलो पंचकोल का काढ़ा बना करके दूध पियो, दूध हजम होना शुरू हो जाएगा। और किसी भी प्रकार की फूड एलर्जी है, चलो ये भी आपको बता दिया जो है, ये चिकित्सा जो है ना, अब किसी शास्त्र में लिखी हुई नहीं है, औषध दर्शन में भी जो है आगे लिख देंगे। ये फूड एलर्जी होती है, किसी को दूध, दूध पीने से तुरंत दस्त लग जाते हैं, किसी को वीट से एलर्जी होती है, किसी को चने से, किसी को घी से, किसी को तेल से, किसी को खट्टी चीजों से, हाँ? फूड एलर्जी। कपाल भाती करो, तीन तरह की एलर्जी होती है। ऐसे तो एलोपैथी में तो सैकड़ों तरह की एलर्जी को डायग्नोज कर लिया गया है। खून निकालते हैं सुई चुभो चुभो के पूरे शरीर में से, और फिर उसको टेस्ट करते हैं कि किस चीज से एलर्जी है। फिर बताते हैं तुम्हें धूल से एलर्जी है, फिर बताते हैं तुमको वीट से एलर्जी है, फिर बताते हैं कि तुमको जो है वो ये किसी भी तरह के ह्यूमिडिटी से एलर्जी है। अलग अलग तरह की चीज़ों से एलर्जी बता देते हैं। बोले उपाय क्या है? उपाय यह है, बोले जिस चीज़ से एलर्जी होती है उससे बचो। अब किसी को धूल धुएँ मिट्टी आदि से एलर्जी होती है तो कौन से लोक में जाएगा ये बताओ। इस इस धरती पर तो धूल धू धुआँ मिट्टी पानी कोई ना कोई चीज तो होगी। किसी किसी को तो ठंडे पानी से एलर्जी होती है। तो तीन तरह की एलर्जी मैं बता रहा हूं। एक तो दिमाग में एलर्जी होती है लोगों को, बोले इस आदमी को देखते मुझे एलर्जी होती है, तो उसको तो अनुलोम विलोम भ्रामरी ओम ये तीन PRANAYAM बता दो तो किसी को देख के एलर्जी नहीं होगी, सबको देख के एनर्जी आ जाएगी। सच्ची बात बता रहा हूं आपको। जो PRANAYAM करते हैं उनको अपने ही सच्चिदानंद स्वरूप भगवान सब में दिखाई देते हैं, तो उनको किसी व्यक्ति से एलर्जी नहीं होती। फिर फेफड़े की एलर्जी होती है, किसी को धूल से, धुएं से, मिट्टी से, किसी भी प्रकार के मौसम से एलर्जी होती है ना। किसी किसी को तो ना जैसे आम के ऊपर फूल आता है, आम मैंगो, उसके जो फ्लावर्स आते हैं ना, किसी किसी को अलग अलग प्रकार के। आजकल एक घास हो गई पूरे देश में जो है, उसको पार्टी से मत जोड़ो <laughs> जो है क्या बोलते हैं उसको अंग्रेजी में, पार्थेनियम। हाँ, वो CONGRESS घास बोल दिया तुमने, मैंने ऐसे देखा ये बात गलत है, घास को भी पार्टी से जोड़ देते हो। वो बोला क्यों, वो CONGRESS के जमाने में गेहूं लाया गया था, उस गेहूं के साथ आ गई इसी विदेश से, और इससे अपने देश की हजारों लाखों एकड़ जमीन इसने बंजर कर दी है। जहां ये उगती वहां कुछ नहीं उगने देती, जमीन की घास खत्म कर देते और पेड़ पौधों मतलब वहां के दूसरे पेड़ पौधों को भी नुकसान करती है, और जो पशु खाते हैं उनको नुकसान करती है। और इससे तो श्वास, दमा, कफ और स्किन की एलर्जी हो जाती है बहुतों को। उनके आस पड़ोस से गुजर जाए तो खुजली हो जाती है, थोड़ा श्वास में चला जाए उसके जो है वो कण, वो अपने आप ही उड़ते रहते हैं हवा में, ये छोड़ते रहते हैं पेड़ पौधे सब तरह के, तो उससे एलर्जी होती है। किसी को किसी घास आदि से, किसी फूल आदि से, किसी मौसम आदि से, तो फेफड़े की एलर्जी है तो PRANAYAM भस्त्रिका एनर्जी जगाओ, एलर्जी भगाओ। अब पेट की एलर्जी, तीन तरह की एलर्जी दूर करने के लिए तीन तरह के PRANAYAM बता दिया। अनुलोम विलोम से विचारों की एलर्जी, भस्त्रिका PRANAYAM से फेफड़े की एलर्जी, और कपालभाति PRANAYAM से खाने पीने की पेट की से संबंधित एलर्जी। किसी को जो स्किन की एलर्जी होती है वो भी अनुलोम विलोम से दूर हो जाती है। कपालभाति और अनुलोम विलोम ये दोनों, अनुलोम विलोम से पूरा ऑक्सीजन मिलता है और अंदर की नसनाड़ी और पूरी बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाता है, और कपालभाति से लीवर अच्छा हो जाता है। लीवर और अच्छा रहे और ऑक्सीजन पूरा मिलता रहे, बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा रहे, तो किसी भी प्रकार की स्किन की एलर्जी नहीं होती है। क्योंकि स्किन की कोई भी प्रॉब्लम होती है उसके दो मूल कारण हैं, एक तो लीवर, एक दिमाग। स्ट्रेस से भी स्किन की प्रॉब्लम्स होती हैं, लीवर से स्किन की प्रॉब्लम्स होती हैं, और बॉडी का मेटाबॉलिज्म गड़बड़ होने से भी स्किन की प्रॉब्लम होती है। तो कपालभाति और अनुलोम विलोम से जो है हमारे स्ट्रेस नहीं रहता, हमारा लीवर अच्छा हो जाता है और पूरी बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाता है, तो किसी भी प्रकार की स्किन डिजीज अच्छी हो जाती है। आपको ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि आप बीमारियों को कैसे ठीक करते हैं, इस बात के लिए कन्विंस कर पाए आप रोगी को, तो वो आपकी बात भी मानेगा, और वो जब उसको कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाता है उसका, तो उसकी भी बीमारी जल्दी ठीक होती है। कहते नहीं इस वैद्य के हाथ में जस है, ये वैद्य बड़े यशस्वी हैं, ये वैद्य बड़ी यशस्वी है। तो ये जो वैद्य यशस्वी है तो क्यों है? क्योंकि उनकी जो कन्विंसिंग पावर है, उनका जो कॉन्फिडेंस है, और उनकी जो किसी भी बीमारी को समझने की जो समग्र दृष्टि है, उसके बारे में जो उनकी स्टडी है, उनका जो एक्सपीरियंस है, उनकी जो एक्सपर्टीज है, उनकी जो कुशलता है, वो बहुत ज़्यादा है। ऐसा आपको कुशल वैद्य बनना है। तो श्वास रोगों में इसमें जो है, यहाँ पर संकेत नहीं है, वैसे संकेत अलग-अलग जगह है, तो इसमें आप योग का श्वास रोगों में तुलसी और गिलोय का, पंचकोल का, इनका विशेष प्रयोग कर सकते हैं। श्वास रोगों में सहस्रपुटी अभ्रक भस्म, जब बहुत तीव्र श्वास का वेग होता है, ऐसे हमने भी बनाई है, लेकिन ये सहस्रपुटी भस्म जो है ना, बहुत ज़्यादा मात्रा में हम उपलब्ध नहीं करा सकते। आगे हमारा प्रयास चलेगा कि हम जो है सहस्रपुटी अभ्रक भस्म भी कम से कम अपने, क्योंकि चिकित्सालयों में औषधियाँ हम उपलब्ध कराते हैं तो विशेष परिस्थितियों में इसका प्रयोग किया जा सकता है। वैसे बाजार में लोग ना बस सौ दो सौ पुट दे देते हैं और सहस्र पुट लिख देते हैं। अब उसका क्योंकि कोई पैरामीटर तो है नहीं, तो ये धोखा भी बहुत चलता है इसमें। तो अपनी तो यहाँ इसको आगे हम सोचेंगे कि इसको कैसे और ज़्यादा जो है अच्छा कर सकते हैं। ऐसे ही जैसे आपको मैंने बताया कि जो इसमें लिखे हुए हैं उनके अलावा ये रीठे का जो नस्य, रीठा नस्य, ये आप रोगियों को सजेस्ट कर सकते हैं विशेष परिस्थितियों में, बड़ा इसका ज़बरदस्त उपयोग है, हमने देखा है। ऐसे ही हृदय रोग में अर्जुन का क्वाथ और ये सब हृदयामृत आदि औषधियों के साथ साथ इसमें दालचीनी का प्रयोग, और यद्यपि आजकल निषिद्ध हो गया है, जो हृदय में पेन होता है ना, तो जैसे एलोपैथी में क्या सॉर्बिट्रेट आदि औषधियाँ देते हैं ना हार्ट पेन में, तो सॉर्बिट्रेट की तरह हमारे यहाँ पर कौन सी औषधि काम करती है? श्रृंग भस्म काम करती है। लेकिन अभी उसका जब निषेधी हो गया तो उसको बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब लोग चोरी छिपे बनाते हैं, प्रयोग भी करते हैं, अब उसका तो कोई इलाज नहीं है, है ना। तो ये जो है एक्यूप्रेशर भी एकदम से लाभ करता है। ये भी देखो, आपको कोई भी जो उपचार करना है ना, योग, AYURVEda, प्राकृतिक चिकित्सा और मर्म चिकित्सा, ये चार चीज़ों के ऊपर आपको ध्यान देना। मर्म चिकित्सा मैंने एक्यूप्रेशर, ये हार्ट का पेन है तो यहाँ एक दबाने से तुरंत लाभ हो जाता है, इंस्टेंट बेनिफिट होता है, इंस्टेंट बेनिफिट। ये इंस्टेंट बेनिफिट में औषधियों का रस या भस्म, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, नाड़ी चिकित्सा, मर्म चिकित्सा, ये इंस्टेंट बेनिफिट देते हैं। तो एलोपैथी में जो इंस्टेंट बेनिफिट वाली जो प्रक्रिया है उससे भी ज़्यादा अपने यहाँ जो अपनी AYURVEda की जो परंपरा है, इसमें इंस्टेंट बेनिफिट जो है वो किसी से कम नहीं है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक्यूप्रेशर के बारे में बताता हूं। ये अंगूठे के नीचे थायराइड का पॉइंट है, तुरंत लाभ होता है इसका। एक्यूप्रेशर का दर्दों में तुरंत लाभ होता है। एक्यूप्रेशर का किसी ग्लैंड को एक्टिवेट करने में तुरंत लाभ होता है। एक्यूप्रेशर दर्दों में, एनर्जी को चैनलाइज करने में, एनर्जी को चैनलाइज करने में, पेन्स में और हमारे जो ग्लैंड्स हैं उनको एक्टिवेट करने में विशेष योगदान है। तीन बातें, एनर्जी को चैनलाइज करना, ग्लैंड्स को एक्टिवेट करना और पेन को एक पेन किलर, जैसे एलोपैथी के पेन किलर्स हैं ना, वो तो एंजाइम्स को ब्लॉक करते हैं, और हम क्या करते हैं, जहां कहीं ब्लॉकेज है उसको खोल देते हैं एक्यूप्रेशर करके, एनर्जी को चैनलाइज कर देते हैं और जिस ग्लैंड में प्रॉब्लम है उस ग्लैंड को एक्टिवेट कर देते हैं।